अगर मजदूरों को उसका हक अधिकार नहीं मिलेगा तो वो नाश ही है, कोई विकास थोड़ी ना है। नाश ही कर रही है सरकार। एनडीएमसी प्रशासन ठेकेदारी प्रथा को बढ़ावा दे रहा है, जो हमारे टीएमआर कर्मचारी है, जो हमारे।
स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और मैं हूं रंजय कुमार। आपने कई बार MODI जी के मुंह से सुना होगा एक भारत श्रेष्ठ भारत, ठीक है, राष्ट्र निर्माण चल रहा है। 2014 से जो भारत है एक अलग गति में बढ़ रहा है, पूरे विश्व में डंका बज रहा है। हमारे साथ एक भाई साहब हैं, विमल कुमार इनका नाम है। इनका साफ साफ कहना है कि देश का विकास ही क्या करूँ जब मेरे घर का विकास नहीं हो रहा है। सर क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से एक पूरे 2014 से ये चल रहा है कि पूरे भारत का डंका पूरे विश्व में बज रहा है, क्या कहेंगे आप?
सर मेरा तो यही कहना है, देखो देश का विकास हो रहा है, पुलों का विकास हो रहा है, रोड अच्छे अच्छे बन रहे हैं, हाईवे अच्छे बन रहे हैं, स्कूल एक से एक खुल रहे हैं, अच्छे अच्छे मॉल बन रहे हैं और सबों की सैलरियाँ भी बढ़ रही हैं।
तो अच्छा काम हो रहा है ना
सर? सबों के लिए अच्छा होगा, मेरे लिए अच्छा नहीं। उन रोडों का मैं करूँगा क्या, मेरी जेब में पैसा ही नहीं है। उन स्कूलों का मैं क्या करूँगा जैसे स्कूल में मेरा बच्चा पढ़ नहीं सकता। और सबसे बड़ी बात, सबसे पहली इंसान की सबसे पहली नीड होती है आ, काम। और मुझे 2014 से एनडीएमसी से हटा दिया गया है। सबसे पहली मेरी नीड यही है काम। जब मुझे काम मिलेगा जब मैं मॉल जा सकता हूँ, इन रोडों पे घूम सकता हूँ, अच्छे स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ा सकता हूँ।
MODI जी कह रहे हैं हर साल दो करोड़ रोजगार दे रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आपके पास काम ही नहीं है, तो आप कहीं ना कहीं तो झूठ ही बोल रहे हैं।
सर पूरी सर इतने अगर हम झूठ बोल रहे थे, ये जनता पैसे वैसे ही थोड़ी खड़ी है, ये इतने अभी अब तो खैर लोग जा चुके हैं।
चलिए हाँ, अभी लोग जा चुके हैं, हाँ ठीक है, हाँ।
हाँ, लेकिन इतने लोग ये बेकार में किसी के पास कोई अपने बच्चों को छोड़ के आया, कोई अपने बच्चों को।
तो तो भारत का डंका बज नहीं रहा। MODI जी का दो 2014 से जो विकास रथ चल रहा है वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है?
सर सबों को दिख दिख रहा होगा, लेकिन मेरे लिए तो मेरे घर का विकास सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेरे बच्चे अच्छे।
हाँ, देश का विकास आपके लिए जरूरी नहीं है।
सर मैं देश के विकास से खुश हूँ, लेकिन देश के विकास के साथ साथ मेरे घर का भी तो विकास हो, क्योंकि मेरे बच्चे अगर सही से पढ़ेंगे लिखेंगे और ये जितनी भी।
हाँ, हाँ, तो अच्छा, आपके घर का विकास कैसे रुक गया है? MODI जी तो पूरे 140 करोड़ का जो है उनका जनता जो उनका परिवार है, तो क्या वो आपको आप अपने साथ लेकर नहीं चल रहे हैं?
सर हमारे जो एनडीएमसी का जो टीएमआर वर्ग है वो 2014 से सब खाली पड़ा हुआ है और ये खुद अपनी पॉलिसी से हटे पड़े।
हाँ, हम्म,
इनका कहना यह है कि टीएमआर जो होता है छः महीने की परमिशन देके कुछ दिन अपने घर पे बैठा के रेगुलर उन्हें बुलाते हैं, लेकिन इन्होंने 2014 से लेके आज ये 2024 चल रहा है, 24 का भी लास्ट ही चल रहा है।
हाँ,
उसके बावजूद अभी तक ना तो इन्होंने ना ये सोए हुए हैं पता नहीं, या फिर हमारी तरफ ध्यान नहीं देना चाहते, ना तो इन्होंने कभी भी उसके बाद हमारी तरफ देखा, ना कभी टीएमआर पे कभी कोई विषय और ना कोई चर्चा। तो सबसे पहले तो हम टीएमआर को भी अब तो कहा जा रहा है कि पक्का करें। सबसे बड़ी बात, इतने लोग बड़ी अपने बच्चों को पालने में, पोसने में, हर चीज़ में कैसी कैसी दिक्कतों का सामना कर रहे हैं।
दिक्कतें आ रही हैं।
इन परिस्थितियों को सिर्फ़ हम ही और टीएमआर लोग ही जान सकते हैं, ये कोई और नहीं, पक्का है ही नहीं सर।
मतलब काम पक्का नहीं है आप लोगों का। अरे काम पक्का नहीं, साल भर काम तो है।
कहाँ काम है सर?
हाँ हाँ।
नौकरियाँ तो है ही नहीं सर। सर बेरोजगार हूँ और आजकल रोजगार है ही कहाँ पर? पहली बात तो जो हैं लगे पड़े हैं वो तो
तो ये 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 जो MODI जी बताते हैं कि रोज़गार हर साल दो करोड़ दे रहे हैं तो क्या वो झूठ बोल रहे हैं?
सर बताते तो पता नहीं क्या क्या है, लेकिन लगाते कहाँ हैं?
बताते बहुत कुछ है।
बताते तो बहुत कुछ है।
हाँ क्या आप इधर आ जाओ, इधर सामने आ जाओ। हाँ अच्छा आपका नाम क्या है?
मेरा नाम विकास है, लेकिन मेरा विकास नहीं हो रहा।
देखिए इनका नाम इनका नाम ही विकास है और जो है अच्छा ये हिमाचल से एक सांसद हैं कंगना रनौत मंडी ज़िले से भाजपा के सांसद हैं। वो कहते हैं कि 2014 से ही भारत आज़ाद हुआ है और विकास की एक नई गाथा लिखी जा रही है। आपका भी नाम विकास है, आप भी पिछले दस साल में आपका भी विकास हुआ है।
जी हमारा कोई विकास नहीं हुआ, नाम तो मेरा विकास है, लेकिन MODI जी की सरकार में कोई किसी का विकास नहीं हो रहा, बस नाश ज़रूर हो रहा सबका।
नाश हो रहा है, कौन सा नाश हो गया आपका?
नाश हो रहा है। नाश जी हमारे टीएमआर कर्मचारियों का सबसे पहले जो एनडीएमसी की जो नींव है टीएमआर कर्मचारी, उनको जो है पक्का परमानेंट नहीं करा जा रहा। अगर मजदूरों को उसका हक अधिकार नहीं मिलेगा तो वो नाश ही है, कोई विकास थोड़ी ना है, नाश ही कर रही है सरकार।
मजदूरों का यहाँ कोई विकास नहीं हो रहा है।
नहीं जी, कोई विकास नहीं हो रहा। एनडीएमसी प्रशासन जो है तानाशाही रूप अपना रही है। एनडीएमसी प्रशासन ना तो ज्ञापन का जवाब देती है, ना एनडीएमसी प्रशासन के पास इतना समय है कि हमारे कर्मचारियों से जो मिलने भी जाते हैं उनसे भी मिलने से नकार देती है, उनको भगा देती है, दुत्कार देती है।
हम्म, तो उनका काम कैसे चल रहा है फिर जब यानी कि आप लोगों की ज़रूरत नहीं है, कुछ इस तरह का मामला होगा?
जी ये चाहते हैं कि ठेकेदारी प्रथा को बढ़ावा दे रहे हैं एनडीएमसी को, एनडीएमसी प्रशासन ठेकेदारी प्रथा को बढ़ावा दे रहे हैं। जो हमारे टीएमआर कर्मचारी है, जो हमारे भाई है, उन
तो ठेकेदारी में क्या दिक्कत है? ठेकेदारी में काम कर लो, आपको काम करना है या फिर आपको ठेकेदारी में काम नहीं करना, ठेकेदारी से क्या दिक्कत है?
सर एक बात बताइए, आज हमने 10 साल 15 साल से एनडीएमसी में टीएमआर कर्मचारी के पद पे जो जो कि किसी राज्य के अंदर ये काम ये छः महीने ड्यूटी छः महीने घर पे बिठा देते हैं, ऐसा कहीं पे भी नहीं है, ऐसा कहीं ऐसा कहीं पे भी नहीं है कि छः महीने घर बिठा देते हैं और छः महीने ड्यूटी करते हैं, किसी भी राज्य के अंदर नहीं है भारत के। तो एनडीएमसी प्रशासन ने ऐसा कौन सा नियम बना रखा है जो छह महीने ड्यूटी और छह महीने घर बिठा देते हैं? और हमने इतने साल इतने साल दस साल पंद्रह साल नौकरी करी है, आज हमने एनडीएमसी के अंदर एक ये सरकारी विभाग जो बना हुआ है एनडीएमसी प्रशासन जो सरकारी विभाग है एनडीएमसी नगर पालिका नगर पालिका नगर पालिका परिषद जो है, और तो इस ये विभाग का फ़ायदा ही क्या है? जब सरकारी विभागों में अगर टीएमआर कर्मचारी अगर कर्मचारी एनडीएमसी का पक्का एक उम्मीद पे लेके बैठा हुआ दस साल से पंद्रह साल तक कि हम आज पक्के होएंगे, आज हम तो, तो जो है ये इतने पंद्रह साल से दस साल से हम कार्य कर रहे हैं टीएमआर का इस पे पद पे, तो हम ये ये सोच के कर रहे हैं ना कि एक उम्मीद से कि आज हम आज तो हम टीएमआर पद पे कार्य कर रहे हैं।
कई कई साल बिता दिए यहाँ पक्के के चक्कर।
जो एनडीएमसी की ये जो नियम कानून बने हुए हैं कि छः महीने ड्यूटी या उनकी उनकी जैसे कि पाँच पाँच सौ हाजिरी देश पे पाँच सौ जिनके दिन पाँच सौ हो जाते थे, और सुप्रीम कोर्ट के भी ऑर्डर दिए दिए गए हैं कि ढाई सौ हाजिरी पे कर्मचारियों को पक्का कर दिया जाए, लेकिन ना, ना तो ये सुप्रीम कोर्ट के जी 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 ये गाइडलाइन है।
ये आदेश है सुप्रीम कोर्ट का, ये कब का आदेश है?
ये जी मेरे को इतना ध्यान नहीं है, लेकिन ये मैं ऑनलाइन में मतलब कि निकाल के मैं दिखा सकता हूँ कि ये आदेश दिए हुए हैं।
हम्म।
ये पहले मैं मेरे कंफर्म नहीं है, लेकिन जी
हम्म। उसके बाद भी जो है एनडीएमसी आप लोगों को पक्का नहीं कर रहा है।
पक्का नहीं कर रही है।
हम्म।
उसके बाद भी एनडीएमसी प्रशासन जो है तानाशाही रूप अपना रहा, ये पक्का नहीं कर रही है। और जबकि 500 डेज ये एनडीएमसी की पॉलिसी के तहत थे, जिनके 500 डेज हो जाते थे उनको आरएमआर करके, जो टीएमआर कर्मचारी आरएमआर कर आरएमआर करके फिर उनको जो है परमानेंट करते थे।
हम्म। हम्म।
आरएमआर से फिर वो पाँच साल चार साल कार्य करेगा आरएमआर पद पे, फिर उसको जो है परमानेंट कर दिया जाएगा। ये एनडीएमसी का रूल था, लेकिन एनडीएमसी का रूल ये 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 रूल जब से चेंज हुआ है, जब से ये जो है 2014 से MODI सरकार की, MODI से प्रधान, MODI सरकार आई है, जब से बीजेपी सरकार आई है, जब से हाँ जी
ये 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 रूल कब चेंज हो गया? हम्म। जब से बीजेपी सरकार आई है 2014 से MODI जी आए हैं, तब से आप लोगों को जो परमानेंट जो 2014 के पहले किया जाता था तो उसको भी हटा दिया गया, उसको ये ख़त्म कर दिया गया है।
खत्म कर दिया बिल्कुल।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, विकास जी कह रहे हैं किस प्रकार से 2014 के बाद से, जो कि पहले ये नियम था कि इनको पक्का कर दिया जाएगा 500 हाजिरी के बाद, लेकिन अब ये कर दिया गया है कि 500 हाजिरी लगे या 5000 हाजिरी लगे, अभी तक आप लोगों को पक्का नहीं किया गया, कोई सुनवाई नहीं की।
500 आज जी जी कोई सुनवाई नहीं।
एक और भाई साहब है, भाई साहब आपकी क्या समस्या है, आप क्या कह रहे थे अभी कुछ आपको विकलांग कोटे के लेके आप समस्या बता रहे
हाँ मैं ये कह रहा था कि जो कहते हैं कि विकलांग कोटे में जो नौकरियाँ मिलती हैं वो तो हमें मिली नहीं।
थे, थोड़ा लाउड बोले आप। हाँ
ये नौकरियाँ मिलती हैं विकलांग कोटे में तो वो तो मिली नहीं हमने कितनी बार फॉर्म भरे हैं कितनी बार वो सब रिजेक्ट हो जाते हैं पता नहीं क्या होता है।
हाँ। तो आपकी जो विकलांग का जो एक प्रतिशत का ही मामला होता है, तो क्या आप उस प्रतिशत वाले कोटे में आते हैं? विकलांग का जो है कि कम से कम फिफ्टी परसेंट या समथिंग कुछ है ऐसा ना, ये तो आपको पता है।
हाँ मेरा फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव परसेंट का है मेरा।
हम्म, फिफ्टी फाइव परसेंट है, मतलब नियमों के तहत आप उस कोटे में आते हैं जिसमें विकलांग कोटे श्रेणी के तहत आपको नौकरी दे दी जाए उसमें, लेकिन सरकार उसमें भी नहीं कर रही है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। नहीं कर रही जी कुछ भी।
हम्म, क्या नाम है आपका?
दीपक।
दीपक जी, आप एनडीएमसी में हैं तो कॉन्ट्रैक्ट वाले में हैं,
हाँ जी मैं से हूँ। हाँ हम सब टी एम आर ही हैं सब भाई विकास भाई।
जितने भी टीएमआर वाले हैं, और किसी भी लोगों को पक्का नहीं किया जा रहा है।
हाँ सब टी एम आर वाले। नहीं किसी को नहीं आया जा रहा।
तो जवाब क्या मिलता है आप लोग जब जाते हैं एनडीएमसी में, तो कोई तो जवाब आप लोगों को बताया जाता होगा।
जवाब कुछ नहीं मिलता जवाब वही चार महीने का टाइम दे देते छः महीने का टाइम देते थे उसके बाद फिर चुप हो जाते थे।
तो क्या लगता है ये सर जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस करवाया जा रहा है, इसके पीछे कारण क्या है? सरकार कुछ ना कुछ तो एनडीएमसी सोचती होगी, सरकार सोचती होगी कि आप लोगों को पक्का ना किया जाए, उसमें उनका क्या फ़ायदा है और क्यों ऐसा कर रही है?
उनका फ़ायदा है और ठेकेदारों से काम करा रहे हैं कम का पैसों में काम हो रहा है और हमें हमें सैलरी ठीक देनी पड़ेगी जो उनकी पॉलिसी है उसके कारण।
हाँ, अच्छा, आप लोगों को पूरे पैसे नहीं देना चाहती है, कम से कम न्यूनतम मजदूरी पर काम करवाना चाह रही है।
नहीं देना चाहती कम से कम में करा दिया ना जब भी तो ठेकेदारों से काम करा रहे हैं वो।
हम्म। तो ये दीपक जी हैं और अभी हमसे पहले कुछ देर पहले विकास नाम के युवक ने बात की और बता रहे हैं कि किस प्रकार से जो है सरकार जो है 2014 के बाद, जो 2014 के पहले 500 हाजिरी लगने पे काम को पक्का कर देती थी, परमानेंट कर देती थी, वो हटा दिया गया। तो किस प्रकार से जो मेन स्ट्रीम मीडिया ये दिखाता है कि 2014 के बाद जो है देश एक नई दिशा में जा रहा है, विकास रथ पे सवार है, और इनका ये है कि इनका निजीकरण कर दिया गया, ठेकेदारों के रहमो करम पे इनको छोड़ दिया गया है। क्या है आपकी राय छोटी सी बातचीत पे? आप अपनी राय में ज़रूर बताएं। मैं रंजय कुमार, कैमरामैन आशीष के साथ, Janhit Awaz. धन्यवाद।